दोस्तों नमस्कार, Nirogi Kaya में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आजकल सर्दियां पड़ रही हैं, सर्दियों में बहुत सारे लोगों को सर्दी जुकाम बुखार की शिकायत हो जाया करती है। आज हम बात करते हैं कि सर्दी जुकाम होने का क्या कारण है, ये क्यों हम सब लोगों को हो जाता है। दोस्तों सर्दी जुकाम उन्हीं लोगों को होता है जिन लोगों का पेट साफ नहीं रहता है, पोट साफ नहीं रहता है, उन लोगों को सर्दी जुकाम हो जाता है। तो आप हमेशा अपने हाजमे को सही रखिए और पेट को साफ रखिए, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत ना हो, अपच की शिकायत ना हो, तो आपको सर्दी जुकाम से बचाव हो सकता है, आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा। लेकिन प्रायः देखा जाता है कि उन लोगों को जिनको सर्दी जुकाम होता है उनका पेट साफ नहीं होता है, उनको कब्जियत की शिकायत रहती है, इसीलिए उनको सर्दी जुकाम जल्दी पकड़ लेता है। आप अपने पेट को साफ रखिए तो आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा। ये अहम भूमिका निभाता है हमारा पेट सर्दी जुकाम होने में। ज़्यादातर किसी को भी आप देखिए तो अगर आप उससे पूछेंगे कि आपको बार-बार सर्दी जुकाम हो जा रहा, क्यों हो जा रहा है, तो गहराई में यदि जाएंगे तो उससे यदि पूछेंगे तो वो बताएगा हाँ हमारा पेट साफ नहीं रहता है। तो पेट जिस किसी का भी नहीं साफ रहता है उसको सर्दी जुकाम जकड़ लेता है और लगातार सर्दी जुकाम बना रहता है। अगर कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है और पेट साफ नहीं है, पाखाना साफ नहीं होता है, तो उसको नज़ला जुकाम की भी शिकायत हो जाती है। तो दोस्तों आप अपने सभी लोगों से मैं कह रहा हूं कि आप अपने पेट को साफ रखिए, पोट को बिल्कुल क्लियर रखिए, तो आपको सर्दी जुकाम से बचाव हो सकता है। पानी ठंडा हो या गर्म हो उससे सर्दी जुकाम नहीं होता है, मौसम से भी सर्दी जुकाम नहीं होता है, ज़्यादातर पेट की खराबी की वजह से ही सर्दी जुकाम हो जाता है। आप भोजन खड़ा लीजिए, मूंग, चना, सौंफ, इलायची, ये सारी चीज़ें जो हैं यदि आप लेते हो, स्प्राउट जिसको कहते हैं उसको यदि आप अपने भोजन में शामिल करते हो, कच्चा सामान यदि आप अपने भोजन में शामिल करते हो, सलाद अपने भोजन में शामिल करते हो, अमरूद अपने भोजन में शामिल करते हो, मूली अपने भोजन में शामिल करते हो, तो आपको पेट संबंधी जो बीमारियां होंगी उससे बचाव हो सकता है। आपका पोट साफ रहेगा तो आपको सर्दी जुकाम से बचाव हो सकता है। तो दोस्तों हम अपने वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को ये अपनी राय देते हैं कि आप अपने पेट को साफ रखिए, अपच से दूर रहिए, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत आपको ना हो तो आपको सर्दी जुकाम नहीं होगा।
यदि किसी को सर्दी जुकाम हो जाता है, बुखार भी आ जाता है, तो जोसाना मार्केट में मिलता है, जड़ी बूटियों वाला जोसाना, उसको चाय की तरह आप बना लीजिए। सुबह दोपहर शाम एक एक कप आप पीजिए, उसमें गुड़ डाल लीजिए, चीनी नहीं, और उसको चाय की तरह आप पीजिए तो आपका सर्दी जुकाम, नियादी बुखार या सर्दी जुकाम जो भी आपको पकड़ लिया है वो शीघ्रातिशीघ्र दूर हो जाता है और आप फिट और फाइन हो जाते हैं। तो दोस्तों ये सब करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नो, नोटिफिकेशन जो होती है वो तुरंत आपके पास पहुंच जाए और आप उसकी जानकारी ले सकते हो, अपने जीवन को उसी तरह से आप चला सकते हैं और रोग से बच सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। अपने नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ ला के आपके सामने प्रदर्शित करूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।